हेलो प्रेंट्स वेलकम तो मां यूट्यूब चैनल संजिलाना ओफिसल में जदी मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेज करें ताकि हर नई वीडियो की नौटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंशाएं हमें सबसे पहले अपने मातरी भूमी के परणाम करें चैनल यहाँ पर उपस्ति सारे लोगों के नमन करें चैनल हमरो नाम सुभम कुमार चे है हमरा ठेटी उतना अच्छा नहां आवे चे है मम्मे के मैं एक मेहना पहले बोलिये कि अहां सारा चीज हमरा दिल के बट लेकिन हमरा अपनों मातरी भासा नहीं सिखल के आप ठेटी मैठली का एक बोली है आप अपने बच्चों को सारा लेंग्वे सिखाईए आप ठेटी भी सिखाईए हिंदी भी सिखाईए और इंग्लिस भी सिखाईए आप लोगों को लगता हुआ कि मैं ऐसे ही बोल रहा हूं लेकिन मैंने जब अपनी ट्रेनिंग अकाडमी में सबसे पहले गया तो वहां पे सारे यूपेसी क्राक की वे बंदे थे सारे वहां पे जोबी थे सब राइंकर थे टॉपर्स थे तो सारे लोगों ने पूछा कि वहां पे उनकी तो दूसरी भासा है सारे लोगों का कुछ ने कुछ उनका खुद का होता है और वह उस पे घर्व करते हैं तो मेरा यह कहना है कि आप अपने कल्चर को अपने संस्क्रिती पे घर्व होना चाहिए जहां भी मैं गया वहाँ पर सुरुवात में लोग बोलेंगे कि एक बिहारी है लेकिन धीरे धीरे उनको यकीन हो गया कि बिहारी क्या कर सकता है वो बोला कि बिहारी ऐसे बोलता है वो बोला कि गुजराती भी तो अपना अलग भासा बोलता है कभी साउथ वाले लोगों को देखा कैसे हिंदी बोलते हैं सो मेरा यह कहना कि अपने पे आपको confidence होना चाहिए आत्म नश्राशन होना चाहिए अपने पे गर्व होना चाहिए जब आप अपने को जान पाएंगे तो ही आप अच्छे से अपने लाइफ में कुछ कर सकते हैं क्योंकि फिर आप अपना शक्त प्रतिस्त देंगे मैं जो भी हूँ वो मैं अपने परिवार वालों के वज़ा से हूँ मेरे परिवार में पापा, मम्मी, चाचा, चाची, दीदी, भाई, बहन सबका महत है मैं कहीं पर भी गया हर दिन मम्मी पापा से हर दिन अपने परिवार वालों से बात किया तो ये कहने के लिए एक छोटा सा बात है लेकिन जब आप अपने लोगों के पास रहते हो और उनका फुल सपोर्ट आप पे होता है तो मुझे ये लगा कि अगर मैं एक्जाम नहीं भी कौलिफाइ करपा हूँ फिर भी मेरे परिवार मेरा हमेशा साथ देगा कभी भी ऐसे पापा नहीं बोले कि ये एक्जाम नहीं कौलिफाइ करोगे तो क्या होगा वैसा कुछ में तो ये बहुत बहुत बरा रोल प्रे किया मेरे सक्सेस में एक्जाम के हर घरी में हर स्टेज पे मैं ये बोला कि पापा इतना मुश्किल है मुझे नहीं हो पाएगा लेकिन पापा कहते थे कि नहीं तुम कर सकते हो तुमको जितना विश्वास तुम पे है उससे ज़्यादा मुझ पे तुम पे है तो ये सपोर्ट जो है वो बहुत यूनीक रहा वो बहुत अलग किस्म का सपोर्ट रहा और दूसरी बात जो पापा कह रहे थे कि घर का महौल अच्छा होना चाहिए तो अभी तक मैं एक एक इंसिडेंस मैंने नहीं बताया है कि मुझे असल में मोटिवेशन कहां से मिला एक बार ऐसा हुआ कि पापा को याद भी नहीं होगा बालदेव ददर मेरे घर पे आते हैं वो अपने बेटी के शादी के लिए कुछ तीन हजार रुपए पापा से उधार पे लिए होंगे और उनकी बेटी के शादी पापा यहां मंदीर में कराये थे तो पापा ने ये नहीं कहा कि तीन हजार रुपे मैं दे रहा है वो अगा कि नहीं आपको वापस करना है फिर वो महनत किये और फिर वो तीन हजार वापस जब दे रहे थे तो मैं भी देख रहा था पापा ने सारा नोच काउंड किया पांसो के नोच से फिर एंड में तीन अजार रुपे दादा को दे दिया कि ये आपकी महनत की कमाई है ये अपने साथ रखे ये मैं कहना चाहता हूँ कि इससे ये क्या हुआ कि वो सामने वाला महनत किया वो कमाई वो फ्री का पैसा नहीं समझा इसी तरह मैं भी चाहता हूँ मेरी ये कामना है कि मैं भी लोगों के लिए काम करूँ एक बार रिजल्ट आ जाना बड़ी बात होती लिए उससे बड़ी बात है कि लोगों के आशाओं पे खरा होना मैं भगवान से पड़ातना करता हूँ कि मुझे इतनी सक्ति दे कि मैं हर लोगों की आशाओं पे खरा उतरो इसके अलावा आप आप जो भी रहें लेकिन सबसे पहले आप आदमी अच्छा बने लोगों ने कहा कि तुम्हारा लग बहुत अच्छा है एक्जाम कौलिफाय हो जाता है अच्छे कर लेते हो लेकिन मैं यह कहना चाहता हूँ कि आप तर लग तभी साथ देगा जब आप खुद के लिए आप सही हो आप दूसरों के लिए सही हो आप दूसरों की मदद करें आप पे भवाहन मदद करेगा चात्रों के लिए मैं यह कहना चाहता हूँ कि जैसे बच्चपन में मुझे लोग कुछ कहतें, बहुत जिद्धी है, मैं पकहता हूँ कि जिद्धी है तो ठीक है, मैं ये करूंगा, मैं ये करके दिखाऊंगा, ये जिद्धी भी बहुत अच्छी चीज है, जिन्दगी में उतार चारहाऊ हूँ, किसी के जिन्दगी में होता है मेरे भी जिन्दगी में रहा जब विद्धे विहर में क्लास 6 में गया 110 लोगों में मेरा अस्थान जो होता था वो 40-50 के आसपास होता था लेकिन पापा मुझे कभी फोर्स नहीं कि तुमको पहला स्थानी लाना है क्लास 6 में ऐसे ही रहा 7 में भी क्लास 40 के आसपास ही रहंका रहता था क्लास 8 8 में किसी ने मुझे कह दिया कि शुभम बहुत लगी है 40 के आसपास रहंका आता है सेक्शन A में चले जाते हो विदेवर में रूल था कि टॉप 40 वाले को सेक्शन A में रखते है तो फिर मैं यह सोचा मैंने प्रण लिया कि मैं यह करके दिखाऊंगा कि यह बस लग नहीं है मैं महनत करूँगा चाचरों को यह कहना चाहता हूं कि जब आप प्रण लेते हैं आपके पास एक प्रण होता है आप उसको उसको इंप्रिमेंट करिए और धीरे धीरे आप खुद का एक बहतर सर्फ बनके निकले कि आपको यह हमेशा लगना चाहिए कि आज का जो मैं हूं वह कल का जो मैं बनूंगा वह आज के मैंसे बहतर बनूंगा जिन्दगी बहुत चीज सिखाती है संघर्ष बहुत चीज सिखाता है और लाइफ के हर फेज में हमारी कोशिश ये रहती है कि मैं अपना एक बेटर सेल्फ बनूं मैं इससे भी और अच्छा बनूं और मेरा भी यही रहेगा प्लाश में मैं एक पंक्ति बोलूंगा कि कर्मन्ये वधिक अरस्ते मा फलेशु कदाचना अर्थात आप कर्म करिए फल की चिंता ना करें फल तो कभी न कभी आही जाएगा धन्दगाद प्लाश को बहुत बहुत धन्दगाद और को उसके जीवन की शुब कामना के लिए धन्दगाद कहना चाहता हूँ कि आप लोगों इतने की तादात में यहाँ आए मुझे बहुत अच्छा लगा एंड इतने सारे लोग इतने अच्छी बाते कहीं मैं यह विश्वास जिलाना चाहता हूँ कि आप लोगों ने जैसा भी सोचा होगा उस पे मैं ख़रा उतरने के कोशिस करूँगा